नमस्कार, ऑन रिकॉर्ड के एक नए अंक में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वक्त एक बहुत ही गंभीर मुद्दा, क्योंकि ये मुद्दा आज का नहीं है, Jammu हमेशा ही डिस्क्रिमिनेटरी होता रहा है और खासकर 5 अगस्त 2019 के बाद एक आशा बंधी थी कि कहीं Jammu के साथ कहीं ना कहीं इंसाफ किया जाएगा, लेकिन पिछले कुछ दिनों से लगातार कुछ दो तीन ऑर्डर सामने आए हैं जिसने एक बार फिर दर्शा दिया है कि Jammu अभी भी सौतेलापन महसूस कर रहा है। बेशक यहाँ पर एलजी प्रशासन चल रहा है, लेकिन फिर भी भेदभाव Jammu के साथ जारी है और खासकर कोविड के इस दौर में। और आज हम सब जानते हैं Jammu में डीआरडीओ का जो हॉस्पिटल बनने जा रहा है उसको लेकर कंट्रैक्चुअल अपॉइंटमेंट्स की भर्ती की जा रही है और सेम कश्मीर में भी इस तरह की भर्ती की जा रही है। लेकिन अफसोस इस बात का है कि जो भर्तियां की जा रही हैं उसमें कहीं ना कहीं साफ तौर पर Jammu वर्सेस कश्मीर या फिर कश्मीर डिवीजन तक ही इन भर्तियों को सीमित रखने का प्रयास किया जा रहा है। और इसके साथ साथ ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट, जहां कश्मीर में चौंतीस और Jammu में बारह, कुल मिलाकर सौतेलापन साफ नजर आ रहा है। उसके बावजूद म्यूनिख जर्मनी से सात ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट्स आते हैं और सीधे कश्मीर चले जाते हैं। इन सब मुद्दों पर बात करने के लिए हमारे साथ एक बार फिर Jammu की आवाज Advocate Ankur Sharma जी, जो चेयरमैन है IkkJutt Jammu. अंकुर जी, हार्दिक स्वागत।
धन्यवाद, बहुत धन्यवाद।
ये महसूस किया जा रहा था कि 5 अगस्त 2019 के बाद कहीं ना कहीं Jammu को उसका हक मिलेगा, लेकिन लग रहा है कि इस पेंडेमिक के दौर में Jammu एक बार फिर डिस्क्रिमिनेटेड महसूस कर रहा है। क्या कहेंगे?
देखिए, ना केवल इस पेंडेमिक के दौर में, इनफैक्ट जिस समय 370 और 35 से एब्रोगेट हुआ था उस समय भी हमने चेताया था कि until and unless support structures of this non secular state are destroyed, Jammu को DISCRIMINATION फेस करनी रह-, करते रहनी पड़ेगी, क्योंकि DISCRIMINATION का जो सिस्टम है Jammu में इंस्टीट्यूशनलाइज्ड है, संस्थागत है, और स्टेट एपरेटस में ऐसे इंडिविजुअल्स और पॉलिसीज ऑलरेडी प्लांटेड है कि until and unless you reverse them you will have to face the same situation as you used to face before the abrogation of Article 370 and 35A. So in effect, we had said, we had warned at that point of time कि भाई 370 और 35 से एब्रोगेट करना केवल एक कदम है, 10 कदम आपको और लेने हैं ताकि ये de facto non secular theocratic Islamic state ध्वस्त हो सके।
जी।
अनफॉर्चुनेटली एक कदम लेने के बाद इन्होंने 3 कदम वापस लिए और बैकडोर से ऐसे कदम उठाए जिससे 35 से 370 इन लेटर एंड स्पिरिट वापस आ जाए। हालांकि वो एक दूसरी कहानी है, लेकिन अभी इमीडिएट, अ, कंसर्न हमारा जिस तरीके से पैंडेमिक सिचुएशन को हैंडल करने की बात है वो है, जिसमें आपने एक बहुत, अ, इंपॉर्टेंट फैक्ट अपने दर्शकों के सामने रखा कि किस तरीके से जहां Jammu संभाग को ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट्स की जरूरत थी on account of, uh, more mortality rate in Jammu because of, uh, bad infrastructure, uh, optimal infrastructure नहीं है, तो किस तरीके से म्यूनिक से बुलवा के वो कश्मीर में इंस्टॉल कर दिए गए। जब Jammu को देने की बात आई तो एक कंट्रोवर्सी क्रिएट कर दी गई और तरह-तरह की स्टेटमेंट्स, अ, वहां की पॉलिटिकल लीडरशिप की तरफ से आने, आने लग पड़ी और Jammu कश्मीर और केंद्र की, केंद्र की सरकार अपना पुराना ट्रैक रिकॉर्ड पे कायम रहते हुए उनके प्रेशर टैक्टिक्स के सामने दब गई और Jammu के खिलाफ ही काम करना शुरू कर दिया। एंड मेरिट्स पे भी, मतलब केवल ये नहीं कि Jammu से उन्हें वोट्स मिलते हैं इसीलिए उन्हें यहाँ पे ओजीपीज देने थे, बल्कि जरूरत भी थी, रिकमेंडेशंस भी थी और आवश्यकता भी Jammu में ही थी। उसके बाद आपने देखा कि किस तरीके से ये जो डीआरडीओ के ऑफिसेज यहाँ पे डीआरडीओ जो टेम्पररी कोविड हॉस्पिटल्स सेटअप कर रहा है 500 बेडेड, इसके लिए जो कॉन्ट्रैक्चुअल कॉन्ट्रैक्चुअल अपॉइंटमेंट्स करनी है कश्मीर में भी और Jammu में भी, तो देखिए नोटिफिकेशन निकाला है कि कश्मीर के डीआरडीओ में केवल कश्मीरी ही आवेदन दे सकते हैं और Jammu के डीआरडीओ हॉस्पिटल की पोस्ट्स के लिए कोई भी आवेदन दे सकता है। देखिए मैं आपको याद करवाना चाहूंगा the resistance front, जो टेरर ग्रुप्स Jammu कश्मीर के हैं, चाहे एचएम हो, LET हो, बाकी जितने भी टेरर ग्रुप्स, उनका जो अमलगम है जो Jammu कश्मीर में अभी ऑपरेट कर रहा है, उसका भी यही कहना है कि कश्मीर में बिजनेस अपॉर्चुनिटीज और जॉब्स केवल कश्मीरीज के लिए होंगे। इनफैक्ट वो कहते हैं कि केवल मुसलमानों के लिए होंगे, केवल कश्मीरी मुसलमान के लिए होंगे। और इसी बैकग्राउंड में उन्होंने कई सारे नॉन कश्मीरी बिजनेसमैन की हत्या की, दिन दिहाड़े गोली मार के उन्हें समाप्त कर दिया। बहुत सारे लोग जो अपने बिजनेसेस को एक्सपैंड करने की कोशिश कर रहे थे कश्मीर में, उन्हें थ्रेट लेटर्स तक भेजे गए। Jammu कश्मीर में भी, Jammu संभाग में भी ऐसी कई रिपोर्ट्स आई जहां पे बिजनेसमैन के घर पे ना केवल थ्रेट लेटर्स भेजे गए बल्कि बुलेट्स भी भेजी गई, लाइव कार्ट्रिजेस भेजी गई थ्रेट लेटर्स के साथ साथ। और देखिए अब आपका J and K health and medical education department है जो रेजिस्टेंस फोरम की आइडियोलॉजी, सोच और विचार पे चलते हुए ये कह रहा है कि कश्मीर में सरकारी जॉब्स केवल कश्मीरीज को ही मिलेंगी। तो मनोज सिन्हा साहब से मेरा ये सवाल है, भाई साहब, who is in control? Control में कौन है? ये तो नाइन्टीज का कश्मीर, 89 के बाद, खासकर 84 के बाद भी, लेकिन प्राइमरीली 89 के बाद का कश्मीर हमें याद आ रहा है, जहां पे एडमिनिस्ट्रेशन का टोटल कंट्रोल टेरर ग्रुप्स के हाथ में होता था। आईएसआई उसकी चाबी घुमाती, पाकिस्तानी सबवर्सिव्स और इंडियन पॉलिटिकल एस्टैब्लिशमेंट और एडमिनिस्ट्रेशन में जो सबवर्सिव एलिमेंट्स थे, they were calling the shots. और जो जगमोहन से पहले जो गवर्नर थे या जगमोहन के बाद जो गवर्नर आए उस कार्यकाल में, जगमोहन के दूसरे कार्यकाल की मैं बात कर रहा हूं जो 90 में शुरू हुआ और मई में खत्म हुआ, तो वो वो तो वैसे ही बिहेव कर रहे थे जैसे आज मनोज सिन्हा बिहेव कर रहे हैं। और आप अगर एविडेंस देखें तो तथ्यों के आधार पे ये साबित हो जाएगा कि आज की सिचुएशन भी उस समय की सिचुएशन की तरह ही है, जहां पे यहां से कोई कश्मीर जाना चाहे तो उसे गोली से भून दिया जाएगा, उसे हत्या की धमकी आएगी, और एडमिनिस्ट्रेशन भी सेम चीज को आगे लेके ये कह रही है कि वहां पे कोई गैर कश्मीरी जॉब्स भी नहीं ले सकता। मुझे लगता है कि सिचुएशन बहुत गंभीर है।
This LG and this administration have lost the plot, they have lost the control over the administration. I think the subversive elements within the administrative setup uh, are doing whatever they want to do. Roshni petition में रिव्यू पिटीशन फ़ाइल करना भी एक सबवर्सिव एक्ट था। डिलिमिटेशन को 2011 के सेंसस के आधार पर करवाना भी एक सबवर्सिव एक्ट था। माइनॉरिटीज को, यानी हिंदुओं को, सिखों को, जैनों को, बौद्धों को, उनको minority rights despite a Supreme Court judgment, जिस केस को मैंने स्वयं लड़ा सुप्रीम कोर्ट में जाके दो साल और विजय हासिल की, वो मुसलमानों को गैर कानूनी ढंग से देना, वो भी एक सबवर्सिव एक्ट। सब 2014-15 के बाद के ही इनके कारनामे हैं जो मुझे 1990s के कश्मीर की याद दिलाते हैं और मैं रोक नहीं पाता हूं आज अपने आप से स्वयं से ये सवाल करने में कि एलजी मनोज सिन्हा या केंद्र सरकार कंट्रोल में है या टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस Jammu कश्मीर में कंट्रोल में है।
आपने एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात की कि इस वक्त कंट्रोल में कौन है, Jammu कश्मीर को कौन चला रहा है, लगाम किसके हाथ में है। और ऐसे में मात्र कुछ सौ जॉब्स की हम बात नहीं करें, क्योंकि एक स्ट्रॉन्ग सिग्नल इससे क्या आपको लगता है कि जाएगा?
नहीं, देखिए, एब्सोल्युटली मैं जैसे आपको ये कहने की बात बोलूं कि जिस तरीके से 370 और 35 ए के बाद जिस तरीके से फैनेटिसिज्म, फंडामेंटलिज्म को हवा दी जा रही है कश्मीर में, वो इस समय अपने चरम पे है। और जैसा मैंने कंपेयर किया कि वो अब एडमिनिस्ट्रेशन में लोग उसे शरेआम दिखाना भी शुरू कर रहे हैं कि हम भी उसी सोच और उसी विचारधारा पे काम कर रहे हैं। जैसे मैंने आपको रेजिस्टेंस फोरम की अंडरस्टैंडिंग और इनकी अंडरस्टैंडिंग को कंपेयर करके बताया। आ, मुझे लगता है कि आ, सबसे पहले एडमिनिस्ट्रेशन का कंट्रोल रीगेन करना पड़ेगा। कम से कम सबवर्सिव एक्टिविटीज को रोकने के लिए एक कार्य प्रणाली बनानी पड़ेगी। उसके लिए कई सुझाव हम भी दे सकते हैं, एकजुट Jammu भी दे सकता है, आपकी सिक्योरिटी एस्टैब्लिशमेंट के लोग भी दे सकते हैं, और आपके पूर्व में जो यहाँ पे पदाधिकारी रहे जिन्होंने सही तरीके से काम किया, आप उनसे भी बात कर सकते हैं।
बिल्कुल।
लेकिन बहुत एक अनफॉर्चुनेट सिचुएशन है कि मुझे नहीं लग रहा है कि Manoj Sinha is in control of his administration. I don't think.
Jammu Kashmir कहीं ना कहीं अपने आप को डिस्क्रिमिनेटेड एक बार फिर महसूस कर रहा है। लेकिन एक और महत्वपूर्ण चीज मैं आपसे जानना चाहूंगा, पैंडेमिक का दौर चल रहा है, Jammu में कश्मीर के मुकाबले कम पॉजिटिव केसेस आ रहे हैं, लेकिन जो फैटलिटी रेट है, मौतों का आंकड़ा है, आज भी तीस थी और लगभग ये चालीस के आसपास रोज रह रहा है। वेंटिलेटर्स नहीं है, बारह ओजीपीज यहां पर हैं और उसके मुकाबले चौंतीस, और सात अगर मिला लें तो इकतालीस ओजीपीज यानी कि OxygenGenerationPlants कश्मीर में है। एक खुलेआम सौतेलापन Jammu के साथ, और Jammu की सिविल सोसाइटी या फिर भाजपा खामोश बैठी।
देखिए, बहुत अनफॉर्चुनेट सिचुएशन है, लेकिन मुझे लगता है कि पिछले सत्तर वर्षों का इतिहास अगर आप देखें तो ये केवल उस डिस्क्रिमिनेटरी एक टोटलिटेरियन रेजीम का मात्र एक सिम्टम है। और जिस तरीके से आपने बताया कि भाजपा चुप बैठी है, ये they are conforming to the sensitivities of Kashmiris, those sensitivities which are anti Jammu, those sensitivities which are anti national. और ये पिछले ही सिस्टम को आगे फर्दर टेक ओवर करके उसे परपेचुएट कर रहे हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि 370 और 35 से खत्म करने के बाद बैकडोर से कैसे रीइंट्रोड्यूस किया जा सके 35 से, उसके लिए कानून और आदेश बना दिए गए, बनाए जा चुके हैं। और हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर की अगर आप बात करें, देखिए पिछले सत्तर वर्षों में हमारा, हमारी लड़ाई ही ये रही कि जम्मू को इस पॉलिटिकल सेटअप में एक सेकेंड क्लास एंस्लेव्ड होस्टेज और एक कॉलोनी, कश्मीर की एक कॉलोनी के रूप में स्थापित किया गया है, और जिस अरेंजमेंट को कश्मीर के साथ मिलकर दिल्ली चला रही है। 2014 के बाद हमें उम्मीद थी कि इस अरेंजमेंट को ध्वस्त किया जाएगा, लेकिन अनफॉर्चुनेटली सेम सिस्टम चलता रहा, जिसके कारण अभी भी ऐसी कई सारी चीजें हो रही हैं जो पिछले सत्तर साल की याद हमें दिलवाती है। और पिछले सत्तर साल और इसी पॉलिटिकल मतलब पोजीशनिंग जो जम्मू की है, जो सेकंड क्लास है, होस्टेज है, उसके कारण ही जम्मू का हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो थर्ड रेट रहा, कश्मीर के कंपैरिजन में आधे से भी कम रहा। यहाँ पे नंबर ऑफ डॉक्टर्स कम रहे, नंबर ऑफ हॉस्पिटल्स कम रहे, और फिर टर्शरी केयर की तो बात छोड़ दीजिए, यहाँ पे प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स भी हमारे प्रॉपरली फंक्शन नहीं करते हैं। जहां पे दस डॉक्टर्स की आवश्यकता है वहां पे एक भी नहीं है। ये आंकड़े हैं। यहाँ पे आपने देखा कि किस तरीके से जो आ, हमारे फाइनेंशियल कमिश्नर हेल्थ हैं, उन्होंने एन समय पे 22 अप्रैल 2021 को अपनी अर्धांगिनी को, जो नोडल ऑफिसर थी oxygen supply manifold oxygen DNB and PMDP something उसका जो था, उन्हें ट्रांसफर करके एक सेफर स्पॉट पे मूव किया, J and K AIDS control society, without providing any replacement for the same. November 2020 में पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी ने ऑक्सीजन की शॉर्टेज को लेके एक रिपोर्ट पार्लियामेंट के सामने रखी थी। अनफॉर्चुनेटली उस रिपोर्ट को किसी ने नहीं पढ़ा, अगर पढ़ा तो उस पर क्रियान्वयन नहीं हुआ। अनफॉर्चुनेट एक सिचुएशन है जहां पे इंस्टीट्यूशंस को भी धूमिल किया जा रहा है। ये सब चीजों का ज्ञान इन्हें उस समय था। जम्मू कश्मीर के कंटेक्स्ट में भी अगर देखिए, एक तो ऑलरेडी हेल्थ सेक्टर को लेके हमारी भारत सरकार और राज्य सरकार की भी कोई प्रायोरिटी है नहीं। जीडीपी का एक प्रतिशत से भी कम शेयर वो हेल्थ सेक्टर के लिए देते हैं, तो आप भूल जाइए कि आपके पास बढ़िया अस्पताल होंगे, आपके पास अच्छे डॉक्टर्स होंगे, आपके पास अधिक मात्रा में डॉक्टर्स होंगे। आज परिस्थिति यह है कि जीएमसी जम्मू और एसोसिएटेड हॉस्पिटल या सरकारी हॉस्पिटल्स में साठ प्रतिशत सैंक्शनड स्ट्रेंथ की ताकत से काम हो रहा है, चालीस प्रतिशत सीट्स जो है वो तो वेकेंट है, स्किल्ड मैन पावर की कमी है। ये सब चीजें ऐसी चीजें थी जो पिछले एक वर्ष के दौरान जिस समय आपको फर्स्ट वेव आपने फेस की, पूरी की जा सकती थी। Pandemic can struck any time, second wave को लेके ये कंप्लेसेंट हो गए, लेकिन साइंटिस्ट्स का, डॉक्टर्स का, आईसीएमआर का, WHO का, आईएमए का, उनका तो ये मानना था कि सेकेंड वेव आएगी, आ सकती है और ये फेटल भी हो सकती है, जैसे इस समय हुई भी।
उस समय ये कुछ नहीं किया गया, प्रायोरिटीज नहीं है, विजन नहीं है। पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसीज में जो इंस्टीट्यूशंस होते हैं अलग अलग, चाहे वो सिविल सोसाइटी हो, चाहे वो पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटीज हो, उनकी रिकमेंडेशंस की, उनकी राय की कोई कद्र नहीं है। और इसीलिए ये कोलोजल फेलियर्स जो हैं मुझे लगता है हमारे सामने है। और फिर आपने ओजीपीज की का जिक्र तो कर ही दिया कि म्यूनिक से मंगवाए और कश्मीर में स्थापित कर दिए, जहां ऑलरेडी अधिक मात्रा में थे। अगर आप इक्विटेबल शेयर की बात करते हो, इंक्लूसिव ग्रोथ की बात करते हो, कम से कम बराबर तो लाइए जम्मू को। और जहां पे डेथ का आंकड़ा तीन गुना के करीब अधिक है कश्मीर से, आपको इंफ्रास्ट्रक्चर, और जो ऑलरेडी इंफ्रास्ट्रक्चर डेफिशिएंट है, जहां पे एडिक्वेट इंफ्रास्ट्रक्चर, चाहे वो ह्यूमन रिसोर्स हो चाहे वो फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर हो, नहीं है, तो आप इस तरीके के फैसले लेंगे।
जी।
मुझे लगता है कि डिस्क्रिमिनेशन इतनी इंस्टीट्यूशनल इंस्टीट्यूशनलाइज्ड है कि पैंडेमिक के समय में भी इनके आंखों में पट्टी बंध जाती है और सिस्टम जस का तस चलता रहता है, वैसे का वैसा चलता रहता है। जिस सिस्टम में जम्मू को डिस्क्रिमिनेशन ही फेस करनी है, जम्मू को अन्याय ही फेस करना है, और जम्मू को एक हेजेमोनिक रिलीजियस मुस्लिम हेजेमनी को फेस करना। Regional discrimination would be euphemism in this context.
इसी कड़ी में, भेदभाव की इस कड़ी में अभी हाल ही में पैकेज की घोषणा की जाती है, खासकर जो टूरिज्म सेक्टर से जुड़े हुए लोग, दो करोड़ सिक्सटी फोर लैक्स का पैकेज, जिसमें से लगभग two point six two plus crore रुपए श्रीनगर और 1.68 Jammu वालों के। क्या जम्मू में टूरिज्म से जुड़े लोग नहीं हैं?
तो वहां करोड़ों और यहाँ पे एक लाख अड़सठ हजार।
जी।
तो तथ्य आपके सामने है। It is anybody's, कोई भी आम सामान्य ज्ञान का व्यक्ति भी एनालिसिस कर सकता है। आपका टूरिज्म सेक्टर हो, हेल्थ सेक्टर हो, डेवलपमेंट डेवलपमेंट के एरियाज हो, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन को लेके चीजें हो, इंडस्ट्रियल प्रमोशन की बात हो, ये निहित है कि सब कुछ कश्मीर में ही होगा और इसका सबूत जीता जाता आपके सामने आ गया। कश्मीर से अधिक टूरिज्म पोटेंशियल होने के बावजूद भी यहाँ पे जो रजिस्टर्ड टूरिज्म डिपार्टमेंट के साथ जो लोग हैं जिन्हें इस सहायता का फायदा मिलना था, उनकी संख्या आप देख लीजिए और कश्मीर में आप देख लीजिए। यहाँ पे इनहेरेंट एक सिस्टम है जहाँ पे जम्मू के टूरिस्ट गाइड्स हों या टूरिस्ट एरियाज में और लोग हों जो इस श्रेणी में आ सकते थे, ऑटोमेटिकली उन्हें एक्साइज आउट किया जाएगा और सारा फंड्स जो है वो कश्मीर में डाइवर्ट किए जाएंगे। तो ये तो आपके सामने
पोनी वाला और पिट्ठू वाला श्राइन बोर्ड में भी हैं और एलजी साहब भी वहां पर इस वक्त हेड कर रहे हैं।
देखिए, वही तो एक अनफॉर्चुनेट सिचुएशन है। और श्राइन बोर्ड ये एक हिंदू मंदिर है, ये किसी आ, सरकारी बाबू के बाप की प्राइवेट प्रॉपर्टी नहीं। एक तो सरकार कुंडली मार के हिंदू इंस्टीट्यूशंस पे, रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस पे सेलेक्टिवली बैठी है। पिछले सत्तर साल में हिंदुओं के ही मंदिर, हिंदुओं के ही रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस को टेक ओवर टेक ओवर किया है सरकार ने, जबकि सरकार के पास पावर है कि किसी भी कम्युनिटी के रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस को टेक ओवर कर सके। यहाँ हिंदुओं ने डिमांड की कि जम्मू संभाग में कमी है, आप श्राइन बोर्ड के खजाने के दरवाजे खोलिए ताकि यहाँ पे ओजीपीज इंस्टॉल हो सके। वो किसके लिए होगा? हिंदुओं का पैसा हिंदुओं के लिए इस्तेमाल हो पाएगा ना, हमें कोई समस्या नहीं है, आप पूरे जम्मू संभाग में करें, उसमें और भी लोगों को फायदा मिलेगा, लेकिन प्राइमरीली जम्मू, सांबा, कठुआ इन एरियाज में आप श्राइन बोर्ड के फंड्स को डिप्लॉय कर सकते थे। आ, लेकिन अनफॉर्चुनेट एक सिचुएशन है जहां पे government is adamant, it is taking over control, it is we the Hindus who have to decide कि किस तरीके से पैसा खर्च होगा। हाँ, सही तरीके से होना चाहिए, बट किस तरीके से सही तरीके से खर्च होगा, they have to decide. और देखिए, ये केवल कंट्रोल फ्रीक्स हैं जिन्हें मंदिरों का कंट्रोल चाहिए, लेकिन आ, वो लोग जो मंदिर बनाने से लेके चलाने से लेके मुख्य स्टेक होल्डर्स हैं, उनका भला इन्हें नहीं करना है। और जिसकी बात सही तरीके से आपने की कि भी despite heading that they are not providing any kind of. Katra में बड़े सारे हमारे दुकानदार हैं, बिजनेसमैन हैं, जो एक, एकदम टूरिज्म पे डिपेंडेंट है, उनके उनको इस श्रेणी में शामिल किया जा सकता था। वहां बहुत सारे टूरिस्ट गाइड्स हैं, ट्रैवल कंपनी वाले लोग हैं, they could have been you see included in this list, तो उन्हें दिया, लेकिन नहीं, नहीं करेंगे क्योंकि भाई जम्मू कॉलोनी है। जैसे हिंदुस्तान ब्रिटिश ब्रिटेन की इंग्लैंड की कॉलोनी था, सब कुछ चूस के यहाँ से लेना है और थेम्स पे जाके छोड़ देना है इंग्लैंड में, वैसे ही चूसना सब जम्मू से और छोड़ना कश्मीर में।
यहां से आगे क्या आशा की जा सकती है, क्योंकि पेंडेमिक चल रहा है, महामारी है, लेकिन उसके बावजूद भी जम्मू कहीं ना कहीं पिस रहा है। Your remarks.
देखिए, मैं सबसे पहले जम्मू के जो डॉक्टर्स हैं, जो यहाँ के लोकल्स हैं, डॉक्टर्स हैं, पैरामेडिक स्टाफ है और जो हेल्थ वर्कर्स हैं, मैं सबसे पहले तो उनका धन्यवाद देना चाहूंगा, क्योंकि इतनी स्ट्रेसफुल कंडीशंस में जब वो ओवरबर्डनड हैं, जब वो पूरे एमुनिशन के साथ काम नहीं कर पा रहे, यानी पूरे रिसोर्सेज उनके डिस्पोजल पे नहीं है, जब उनकी स्टाफ स्ट्रेंथ कम है, तो मैं उनसे निवेदन करना चाहूंगा कि आ, ये these are testing times, आप जम्मू के लोगों को बचाने के लिए भरसक प्रयास करें, आप अपनी कैपेसिटी से अधिक करने की कोशिश करें, क्योंकि सिचुएशन वो डिमांड कर रही है। जितना आपने किया उसका we the people of Jammu are indebted to you, no doubt about it. But इनसे मेरा निवेदन है कि जी जान लगा के करें, क्योंकि एडवर्सिटी में ही आपकी चमक उभर के आएगी और समाज की पूरी जिम्मेवारी अभी आप लोगों पे है। मैं ये सब जानता हूं कि ओवरबर्डनड है, बहुत थ्रेट मतलब डिजीज का भी है, लेकिन फिर एक सोल्जर की तरह आपको अब इस समय खड़े होना है कि जो जंग के मैदान में बॉर्डर पे खड़ा रहता है और किसी भी तरीके के थ्रेट को फेस करने के लिए, अपने देश को बचाने के लिए रहता है। ये डॉक्टर्स का इस समय यही रोल है और मैं उम्मीद भी करता हूं, और बहुत सारे ऐसे डॉक्टर्स हैं भी जो इसी भावना से काम कर रहे हैं। मैं निवेदन करता हूं कि सब इसी भावना से काम करें।
लोगों से मेरा ये निवेदन रहेगा कि आप देखिए प्रिवेंशन की ओर अधिक ध्यान दें। सरकार पे आप डिपेंड नहीं रह सकते क्योंकि the government has virtually failed on all fronts. इसी uh, इसीलिए एसओपीज का पालन करें, फंक्शंस खत्म करें, बहुत जो जरूरी फंक्शंस हो सकते हैं मात्र एक आधा परिवार लेके उसे अंजाम दें, एसओपीज फॉलो करके, वो भी अगर अवॉइड हो सकता है तो अवॉइड करें।
जी।
और जम्मू कश्मीर की सरकार से मैं ये निवेदन अभी करना चाहूंगा कि सौतेले व्यवहार को कम से कम इस पेंडेमिक में तो छोड़िए, गिद्धों की तरह और वल्चर्स की तरह बिहेव करना इस समय छोड़िए। एडमिनिस्ट्रेशन का कंट्रोल मनोज सिन्हा साहब को कहूंगा रीगेन करिए, नहीं लग रही है आप एडमिनिस्ट्रेशन आपके कंट्रोल में हमें। और एक टास्क फोर्स बनाइए जहां पे domain experts, subject matter experts, आपके senior doctors, they should start sending recommendations and calling the shots, rather than कि आपने किसी ब्यूरोक्रेट को बैठाया जो जनरलिस्ट है, जिसका कोई एक्सपीरियंस नहीं है हेल्थ सेक्टर का, जो हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन को नहीं जानता, और उसके हाथ में आपने सारे निर्णय और सारे डिसीजन मेकिंग छोड़ी है। अनप्रोफेशनल कंडक्ट छोड़े, रेड टेपिज्म ब्यूरोक्रेसी का हॉलमार्क है, और इस पैंडेमिक को के प्रॉब्लम्स को कंपाउंड करने में हमें रेड टेपिज्म बहुत अधिक दिखी, इसीलिए इन ब्यूरोक्रेट्स को साइड पे छोड़ें। यही समस्या की जड़ है। Domain experts, subject matter experts hire करें, लें, प्राइवेट सेक्टर से लें, गवर्नमेंट सेक्टर से लें, डॉक्टर्स को इनकॉर्पोरेट करें, अच्छे लोगों को इनकॉर्पोरेट करें, एक पार्टिसिपेटिव तरीके से इस पैंडेमिक को फेस करने में, कंटेन करने में, अरेस्ट करने में अपनी एक पॉजिटिव भूमिका निभाएं। यही मेरा निवेदन रहेगा और यही संदेश।
अंकुर जी, हम आशा करते हैं कि आने वाले समय में खासकर इस पेंडेमिक के दौर में जो सौतेला व्यवहार अभी भी हो रहा है, कहीं ना कहीं जम्मू की जनता और सिविल सोसाइटी को कहीं ना कहीं जागना होगा और अपने हक के लिए आवाज उठानी होगी। आप हमारे साथ ऑन रिकॉर्ड के संग में वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन आपने शेयर किया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद, बहुत धन्यवाद।